हेलो एवरीवन, तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि कुछ Balloons ऐसे होते हैं जिनको अगर हम छोड़ देंगे तो वो हवा में ऊपर उड़ जाते हैं और आसमान में चले जाते हैं, जैसे कि आपने वीडियो में देखा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उनमें कुछ एक ख़ास तरह की गैस जो है वो भर दी जाती है, फिल कर दी जाती है, जिसका नाम होता है हीलियम या फिर हाइड्रोजन। ये दोनों एक ऐसी गैस हैं, अगर इनको हम बैलून में फिल कर देंगे तो जो बैलून है उसका वेट, जो वज़न है, वो एयर जो है हमारे आसपास उससे कम हो जाएगा और लाइट वेट हो जाएगा। अगर लाइट वेट हो जाएगा तो वो हवा में ऊपर फ्लोट करेगा और हवा में ऊपर जाएगा। तो ये रीज़न है मेन कि उसके अंदर हीलियम और हाइड्रोजन गैस भर दी जाती है। आजकल जो air balloons में फिल हो रही है वो है हीलियम गैस। हाइड्रोजन गैस जो है वो ज़्यादा यूज़ नहीं करी जा रही है आज के टाइम पे। उसका रीज़न है वो मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा। तो हीलियम गैस के बारे में बात करते हैं। आजकल ये सबसे ज़्यादा पॉपुलर है और ये गैस जो है वो एयर से बहुत ही लाइट वेट है, लाइटर है। इसका वेट जो है वो है 0.1785 ग्राम पर लीटर। अब हम बात करते हैं हाइड्रोजन गैस के बारे में। तो हाइड्रोजन गैस जो है पहले ये बहुत ज़्यादा यूज़ होती थी बैलून फिल करने में, पर अब इसको हम यूज़ नहीं करते। उसका रीज़न भी हम आपको बताएंगे। उसका रीज़न है कि ये बहुत ही फ्लेमेबल है, मतलब इसमें आग लग सकती है बहुत आराम से। हाइड्रोजन गैस जो है ये भी बहुत एक लाइट वेट की गैस है एयर के कंपेयर में। इसका वेट है 0.08988 ग्राम पर लीटर। तो ये इसका वेट है। हाइड्रोजन गैस जो है वो बहुत ही फ्लेमेबल गैस है। फ्लेमेबल का मतलब है कि इसमें बहुत आसानी से आग लग सकती है और ब्लास्ट भी हो सकता है। तो इसीलिए आजकल जो हाइड्रोजन गैस है वो यूज़ नहीं करते हम, क्योंकि अ स्लाइटेस्ट स्पार्क, हल्की सी चिंगारी जो है वो एक बड़ा धमाका कर सकती है इस केस में। अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ कि हीलियम और हाइड्रोजन जो है वो एयर से लाइट क्यों है, एयर से हल्की क्यों है? क्योंकि हाइड्रोजन और जो हीलियम के एटम हैं वो एयर के एटम से हल्के हैं, लाइटर हैं। ऐसा क्यों है? क्योंकि जो हीलियम या फिर हाइड्रोजन है उसके पास कम इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स हैं। किसके कंपेयर में? नाइट्रोजन एटम के कंपेयर में या फिर एयर के कंपेयर में।
तो अगर हम एक प्लास्टिक बोतल में हीलियम गैस फिल कर देंगे तो क्या वो फ्लोट करेगी, हवा में उड़ेगी? नहीं, वो फ्लोट नहीं करेगी, क्योंकि जो उसका वेट है बोतल का वो 1 ग्राम से ज़्यादा होगा, तो इसलिए वो फ्लोट नहीं करेगी। अगर आपको ये हीलियम बैलून्स बहुत ही पसंद आए हों, बहुत ही अच्छे लगे हों, तो आप इनको बाय कर सकते हैं। आपको सिर्फ अपने गूगल पे जाके हीलियम बैलून्स नियर मी को सर्च करना है और आपके पास आपके आसपास के जो बैलून्स सेल करने वाली शॉप्स हैं उनके डिटेल्स आ जाएंगी। आप वहां जाके और इनको बाय कर सकते हैं।